Aandhrapradesh के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने बुधवार को dr b r ambedkar की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का शिलान्यास किया, जिसे विजयवाड़ा के स्वराज्य मैदान में स्थापित किया जाएगा। बुधवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने कहा कि प्रतिमा का निर्माण 20 एकड़ में किया जाएगा, ताकि हर कोई डॉक्टर अंबेडकर के महान और ऐतिहासिक कार्य को याद रखे। उन्होंने कहा कि बाबा साहेब dr b r ambedkar देश के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक क्षेत्र में एक बड़ी ताकत थे। जगनमोहन रेड्डी सरकार ने नई राजधानी अमरावती के इनावोलु गांव में पिछली तेलुगुदेशम पार्टी सरकार द्वारा प्रस्तावित ऐसी ही एक परियोजना डॉक्टर अंबेडकर स्मृति वनम को छोड़ दिया था। पूर्व मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने 2015 में बाबा साहेब की 125वीं जयंती के अवसर पर 200 करोड़ रुपए की परियोजना की घोषणा की थी, लेकिन उनके 4 साल तक सत्ता में रहते हुए ये आगे नहीं बढ़ सकी। मौजूदा सरकार ने स्मृति वनम को छोड़कर विजयवाड़ा शहर में एक स्मारक पार्क बनाने का फैसला किया है। मुख्यमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंस से शिलान्यास करने के बाद कहा कि ये प्रतिष्ठित परियोजना एक प्रमुख पर्यटन केंद्र बनेगी। 20 एकड़ जमीन पर एक सुंदर पार्क बनाया जाएगा, जिसके बीच में 125 फीट ऊंची प्रतिमा आकर्षण का केंद्र होगी। राज्य के सामाजिक कल्याण मंत्री पी विश्वरूप ने कहा कि प्रतिमा का निर्माण 14 अप्रैल 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा और मुख्यमंत्री इसका उद्घाटन करेंगे। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने विजयवाड़ा के स्वराज मैदान का नाम बदलकर डॉक्टर अंबेडकर स्वराज मैदान कर दिया है।
బాగా చేసి దాన్ని గొప్పగా గొప్ప పార్క్ అయ్యేట్టుగా చూడండి.
मुख्यमंत्री ने कहा कि ये देश में बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा होगी। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर ने सबसे पहले अंग्रेजी भाषा का महत्व समझा और इसमें महारत हासिल की। डॉक्टर अंबेडकर एक ऐसे व्यक्तिमत्व हैं जिनके सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक विचार देश को हजारों साल तक मार्गदर्शन करते रहेंगे।